Hello welcome back students, आपका स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। बच्चों, class 12 के विद्यार्थियों के लिए ENGLISH के poem the wild swans at coole, the wild swans at coole, इस पोएम को आज हम लोग सीखेंगे, समझेंगे। ये बहुत ही बेहतरीन कविता लिखी गई है डब्ल्यू बी यीट्स के द्वारा। डब्ल्यू बी यीट्स एक जाने माने और बहुत ही फेमस आयरिश पोएट थे, आयरिश पोएट थे, ड्रामेटिस्ट थे और प्रोज राइटर थे। ठीक है, आयरिश पोएट, आयरिश पोएट थे ये डब्ल्यू बी यीट्स। देखिए, मैं बता दूं, ये जो कविता पब्लिश हुई थी वो 1917 में पब्लिश, पब्लिश हुई थी और डब्ल्यू बी यीट्स को उन्होंने नोबेल प्राइज़ भी रिसीव किया। उन्हें सर्वश्रेष्ठ, अ, जो अवार्ड होते हैं वो उनको मिला नोबेल प्राइज़ 1923 में। 1923 में उन्हें नोबेल प्राइज़ को रिसीव किया। <clears throat> बच्चों, बता दूं, ये कविता, अ, डब्ल्यू बी यीट्स अपने बचपन के दिनों को याद करते हैं और इस कविता का, कविता का निर्माण किए हुए हैं, लिखे हुए हैं। तो हम लोग आज लाइन वाइज इस कविता को समझेंगे, सीखेंगे कि डब्ल्यू बी यीट्स के जो बचपन के फीलिंग थे वो क्या थे, कैसे थे। तो चलिए हम लोग बारी-बारी से इसको समझते हैं। The wild swans at coole. Coole एक प्लेस का नाम है जो कि, अ, आयरलैंड में है। तो कूल जगह पे जा कर के, अ, कविता का, अ, कवि का जो इमेजिनेशन है वो उसी जगह को लेकर के है जो एक तालाब जैसा है, वहाँ पे हंस आते हैं, स्वान्स आते हैं। So see the first line, the trees are in their autumn beauty. The trees are in their autumn beauty. It means जंगल के जो पेड़ थे, the trees of the jungle are in their autumn beauty. Autumn beauty मतलब ऑटम सीजन में थे और ऑटम ब्यूटी बिखेर रहे थे सारी पेड़ें, पत्तियाँ और पीली पीली हो रही थी, यानी ऑ-, ऑटम सीजन की खूबसूरती लिए हुए सभी पेड़ खड़े हुए थे। सभी पेड़ों में ऑटम ब्यूटी देखी जा सकती थी। तो वही कहा गया है, the trees are in their autumn beauty, यानी जो पेड़ थे वो अपनी ऑटम ब्यूटी में थे, ऑटम सीजन की ब्यूटी में थे, सुंदरता में थे। The woodland paths are dry, या वुडलैंड का मतलब हो गया जंगल। तो जंगल के जो रास्ते थे, द वुडलैंड पाथ्स, पाथ्स का मतलब रास्ता, the woodland paths are dry, dry means सूख जाना। तो जंगल के जो रास्ते थे वो सूख चुके थे, वहाँ जो घास थी वो घास ख़त्म हो चुके थे, वो रास्ते जो है वो सूख चुके थे। ठीक है। Under the October twilight the water, under the October twilight the water mirrors a still sky. जब अक्टूबर की शाम होती है, under the October twilight, twilight का मतलब शाम का समय, वो भी अक्टूबर महीने में, ठीक है। Under the October twilight the water, तो शाम का समय जब होता है अक्टूबर महीने में, तो उस पर्टिकुलर प्लेस पे, उस कूल जो जगह था, जो झील था, वहाँ पे क्या होता है, water mirrors a still sky, यानी झील की जो पानी था, झील का जो पानी था, उस पानी में लगता था कि आसमान जो है, आसमान का जो है प्रतिरूप दिख रहा था। It means जैसे मिरर में कैसे दिखता है, उसी तरह आसमान का प्रतिरूप उस झील में दिखाई दे रहा था, ठीक है। Upon the brimming water among the stones, यहाँ ब्रिम का मतलब होता है भरा होना, ठीक है। तो जैसे पानी पत्थरों के बीच में जाके भर जाता है, जैसे जो किनारे पे पत्थर लगे हुए थे उन पत्थरों में जैसे पानी जाकर के भरता है, फिर वापस आता है नीचे, फिर भरता है, फिर वापस आता है नीचे। Are nine and fifty swans and the poet saw there nine and fifty swans. It means total you can say 59 swans. The po-, the poet W B Yeats saw there 59 swans on the cool. ठीक है, तो उस प्लेस पे, पर्टिकुलर प्लेस पे कवि ने कितने हंस को देखे? 59, 9 एंड 59, अ, 9 एंड 50, यानी टोटल उनके 59 स्वान्स थे। नेक्स्ट स्टांजा हम लोग देखते हैं जो ये है, the ninetieth autumn has come, come upon me. Ninetieth autumn has come, come upon me. It means the poet spent 90th years. Ni-, the poet, uh, saw 90th autumn season on that particular place. It means कवि का उम्र यहाँ 19 साल हो गया, तो वही कह रहे हैं कि मैंने 19 ऑटम सीजन को देखा। It means उनके जो उम्र है वो 19 साल है। Since I first made my count, और 19 साल में आज मैंने पहली बार काउंट किया, किसको? स्वान्स को, जो यहाँ आते हैं उसको मैंने काउंट किया। I saw before I had well finished, मैंने देखा कि जैसे ही मैं स्वान्स की गिनती को पूरा करता, ऑल सडनली माउंट, फिर अचानक क्या होता, माउंट हो जाता। माउंट का मतलब होता उठ खड़ा होना। तो सारे स्वान्स दो पानी में थे वो उठ खड़ा हो गए। And scatter wheeling in great broken rings, और स्कैटर हो गए मतलब छितर बितर हो गए, इधर उधर हो गए, और एक ब्रोकन रिंग में, wheeling in broken ring upon their clamorous wings, और अपने पंख को फड़फड़ाते फड़फड़ाते वहाँ से उड़ चले।
ठीक है, तो जैसे मैंने, अ, उसे काउंट करने का सोचा तो पंख, अ, फड़फड़ाते फड़फड़ाते सारे श्वास जो है वहाँ से वहाँ उड़ गए और निकल गए। See, I have looked upon these brilliant creatures, मैंने इन ब्रिलियंट क्रिएचर्स को देखा है जो काफ़ी तेज़ हैं। And now my heart is sore, और मेरे जो हृदय हैं वो काफ़ी दुखी है। मैंने इन सारे क्रिएचर्स को देखा है और मेरे जो हृदय है वो काफ़ी दुखी हैं इनको देख करके। All change since I hearing at twilight, लेकिन सभी चीज़ें बदल जाती हैं। कब? जब मैं देखता हूँ ट्विलाइट में, मतलब अक्टूबर की जो शाम होती है उसमें मैं देखता हूँ और सुनता हूँ, स्वान्स को देखता हूँ, और तो सारी चीज़ें जो है वो बदल जाती है। The first time on the shore, जब मैं उस शोर पे गया और पहली बार मैं, पहली बार से जब मैं, अ, अक्टूबर के ट्विलाइट में उन स्वान्स को देखता हूँ तो सभी चीज़ें तब से बदल गई है। कवि अपनी फीलिंग को बताते हैं कि कैसे वो करते आ रहे हैं। And he spent ninetieth autumn season watching the swans at coole. ठीक है, नेक्स्ट पार्ट में हम लोग देखते हैं। The bell beat of their wing above my head, the bell beat of their wing, wings above my head. जहाँ कभी खड़े रहते हैं उनके ऊपर से, उनके सर के ऊपर से वो सुन सकते हैं क्या? Bell beat, bell beat of their wing, यानी उनके पंख की जो फड़फड़ाहट है, उनके पंख की जो आवाज़ है उनको वो सुन सकते हैं। और आवाज़ वो कैसी है? वो बेल बीट जैसी है, जैसे घंटी बजने की आवाज़ होती है उस तरह की आवाज़, अ, उन स्वान्स के पंखों से आ रही है। तो उनको वो सुनते हैं जो कि उनके सर के ऊपर से गुजरते हुए जाते हैं स्वान्स, उनकी वो आवाज़ को सुनते हैं जो आवाज़ है बेल बीट जैसी उनके पंखों की। Trod with a lighter tread, और कभी वो सुन करके वहाँ से धीरे-धीरे निकल जाते हैं, चल पड़ते हैं। ठीक है, unwearied still, unwearied still, love lover by lover, वो कभी थकते नहीं, वो जो स्वान्स हैं कभी थकते नहीं हैं, वो लवर बाय लवर यानी प्रेमी जोड़ों में रहते हैं। वो स्वान्स जो हैं वो प्रेमी जोड़ों में रहते हैं। They paddle in the cold, वो पैडल करते हैं। पैडल का मतलब होता है पैर चलाना, जैसे वो ठंडे पानी में जाके उतरते हैं और पैडल करते हैं, ठंडे पानी में जा कर के वो पैडल करते हैं। वो जोड़े में रहते हैं, हंस जो होते हैं वो जोड़े में रहते हैं और जो पानी होता है ठंडी पानी उसमें जा कर के वो पैडल करते हैं, एक साथ चलते हैं।
Companionable streams or climb the air, यानी धाराओं, धारा के साथ वो जैसे चलते हैं, स्ट्रीम यानी पानी के साथ जैसे वो चलते हैं, लगता है कि पानी और उनमें काफ़ी गहरी दोस्ती हो, एक दूसरे का साथी हो, और साथ ही साथ वो हवा में भी उड़ते हैं। तो यहाँ स्वान्स की जो एनर्जी है उसको पोएट दर्शाने का प्रयास कर रहे हैं। नेक्स्ट लाइन हम लोग देखते हैं, their hearts have not grown old. उनके हर्ट्स जो हैं, जो स्वान के हर्ट्स हैं, वो कब अभी तक ओल्ड नहीं हुए हैं, उनमें काफ़ी जज्बा, जुनून, जोश हैं, वो एक्टिव हैं, वो उनके हर्ट्स जो हैं वो ओल्ड नहीं हुए हैं, उनके हर्ट्स जो हैं वो यंग हैं अभी तक, ऐसा कवि कह रहे हैं। Passion and conquest wander where they will, उनके अंदर अभी भी पैशन है, चाहत है, किसी भी चीज़ की करने की चाहत है स्वान्स में, और कॉन्क्वेर है, यानी कहीं भी जाने की, किसी भी चीज़ को जीतने की चाहत उनमें है। वंडर वेयर दे विल, और कहीं भी वो घूम सकते हैं, उनमें वो क्षमता अभी है। क्यों? क्योंकि वो स्वान्स जो है वो ओल्ड एज में नहीं है, वो काफ़ी यंग में है। Attend upon their, attend upon them still, यानी इसी लाइन का ये पार्ट है कि वो कभी भी कहीं भी घूम सकते हैं, वो काफ़ी स्वतंत्र हैं, फ्री हैं, हर चीज़ को वो जीत सकते हैं, उनमें पैशन है, ठीक है। But now they drift on the still water, mysterious beautiful, लेकिन जो स्वान है वो पानी में उतर जाते हैं, पानी में उतरे रहते हैं और वो काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, काफ़ी मिस्टीरियस लगते हैं, काफ़ी रहस्यमयी लगते हैं और बेहतरीन लगते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगते हैं, ठीक है। ड्रिफ्ट का मतलब होता है नीचे चले जाना। But now they drift on the still water, वो स्थिर पानी में चले जाते हैं, मिस्टीरियस ब्यूटीफुल, और काफ़ी वो आकर्षक लगते हैं, काफ़ी सुंदर लगते हैं और रहस्यमयी लगते हैं। Among what rushes will they build, वो कहाँ वो अपना घर बनाएंगे, कहाँ हंस रहने के लिए अपना जगह बनाएंगे। By what lakes edge or pool, किस झील के किनारे बनाएंगे या किस पूल के किनारे बनाएंगे वो अपना घोंसला, अपना घर बनाएंगे। Delight man's eyes when delight man's eyes, और जहाँ भी वो बनाएंगे अपना घर और घोंसला, वहाँ के लोगों के लिए काफ़ी अच्छा होगा, उन्हें हंसों को देखने का मौका मिलेगा, ऐसा कवि कह रहे हैं। When I awake someday, लेकिन डब्ल्यू बी <clears throat> यहाँ पर जो है वो कहते हैं कि जब, जब भी मैं उठ, जब भी मैं जाऊँगा, मैं कभी आ, किसी दिन जाऊँगा, मैं उठूँगा, awake someday to find they have flown away, और मैं देखूँगा कि वो सारे हंस वहाँ से उड़ चुके हैं, सारे हंस वहाँ से उड़ चुके हैं। तो इस कविता के माध्यम से कवि हंसों के जो एनर्जी है उनको दर्शा रहे हैं, उनके जो पैशन है उनको दर्शा रहे हैं, उन हंसों के बीच में जो लव होते हैं उनको दर्शा रहे हैं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग कविता कैसे लगी बच्चों आपको ज़रूर से ज़रूर बताना होगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, बताइए किस टॉपिक वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूँगा आपके उस टॉपिक पे वीडियो बनाएं। आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। आपकी अंग्रेजी कैसे स्ट्रांग हो इसको लेकर के बहुत सारे वीडियो बने हैं चैनल पे, आप ज़रूर से ज़रूर देखना। Thanks for watching.